हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज के वीडियो में हम लोग समझने वाले हैं कि शहर क्या होता है, शहर का जो परिभाषा वो क्या आपको आज के वीडियो में समझने वाले हैं। यूँ तो हम सभी को मालूम है कि शहर क्या होता है, जब हमें उसका प्रॉपर डिफिनेशन खोजना होता है तब वो हमें डिफिनेशन नहीं मिल पाता। आज हम लोग सिर्फ समझते ये हैं कि शहर का कुछ परिभाषा जो हम लोग सबको मालूम है लगभग लगभग, कैसे कि शहर में बड़ी बड़ी इमारतें देखने को मिलती हैं, बड़े बड़े जो कार्यालय सरकारी कार्यालय है वो सब आपको देखने को मिलेंगे, चकाचक सड़कें मिलेंगे, बिजली और पानी की अच्छी तंदुरुस्त व्यवस्था मिलेगी। तो ये सारे लगभग जो हमें मालूम है कि शहर के विशेषताओं में आते हैं, ठीक है। और अच्छे से हम लोग इस वीडियो में समझे कि शहर का अगर प्रॉपर डिफिनेशन अगर लिखना हो तो हम कैसे लिख सकते हैं। तो चलिए समझते हैं। देखिए, तो एक शहर को अन्य मानव बस्तियों से अपेक्षाकृत बड़े आकार के कारण अलग किया जा सकता है। आप कोई भी गांव जाइए और कोई भी शहर जाइए तो गांव के मुकाबले शहर आपको बड़ा मिलेगा, बड़ी बड़ी सड़कें मिलेगी। तो ये कहा जा रहा है कि गांव के मुकाबले अन्य जगहों के मुकाबले सड़कें जो शहर होते हैं वो बड़ी होती है। यह शब्द दो यह शब्द या तो शहर की भौतिक सड़कों, इमारतों या वहाँ रहने वाले लोगों के समूह को संदर्भित कर सकता है, ठीक है। तो शहरों की आबादी ग्रामीण क्षेत्र की आबादी से भी अधिक होती है, हमें मालूम है कि क्योंकि गाँव के लोग ही तो शहर में काम करने के काम की तलाश में जाते हैं और शहर की आबादी यूँ हमेशा अधिक ही होती है। शहरों में संसाधनों का रख रखाव नगर निगम करता है, ठीक है। जैसे गांव में कोई भी संसाधनों का रख रखाव जैसे पंचायत करता है तो शहर में नगर निगम करता है। वहाँ की साफ सफाई, बिजली, लाइटिंग, ये सारी चीज़ नगर नगर निगम देखता है। अच्छी सड़कें, बिजली, पानी की सुविधाएं होती है वहाँ पे। साथ ही बड़े बड़े बाजार और बड़ी बड़ी इमारतें वहाँ की खासियत होती है। तो ये तो ये सारी बातें रहे जो हम सबको लगभग लगभग मालूम है कि बड़े बड़े इमारत इमारतें होती हैं, बड़े बड़े बाजार लगते हैं, लोग दूर दूर से आते हैं शॉपिंग करने, ठीक है, बड़े बड़े मॉल तक देखने को मिलते हैं। तो ये सारे शहर के खासियत हैं। तो अगर प्रॉपर डिफिनेशन अगर पूछा जाए कि एक शहर हम किसको बोल सकते हैं तो वो चलिए समझते हैं। देखिए, राष्ट्रीय जनगणना के कई तरह की परिभाषा का परिभाषाओं का उपयोग करते हैं। राष्ट्रीय जनगणना शहर को परिभाषित करने के लिए अलग अलग परिभाषा का प्रयोग करते हैं। जैसे जनसंख्या भी देखती है, जनसंख्या घनत्व भी देखता है। इसके अलावा आवासों की संख्या, आर्थिक कार्य और बुनियादी ढांचा जैसे कारकों का उपयोग करके आबादी को शहरी रूप में वर्गीकृत करने के लिए किया जा सकता है, है ना। और छोटे शहरों की आबादी के लिए विशिष्ट कामकाजी परिभाषाएं लगभग एक एक लाख लोगों से शुरू होती है। बोला जाता है कि एक शहर कब कह सकते हैं, जब शहर की आबादी लगभग लगभग एक लाख हो। आप ये तो हम देखते हैं कि कोई भी गांव होता है, गांव की आबादी एक लाख नहीं होती, कितना हो सकते हैं, पाँच हज़ार, दस हज़ार। लेकिन शहर क्यों कह सकते हैं कि आबादी लगभग पाँच हज़ार एक लाख से शुरू होता है, अगर एक लाख से ज़्यादा है तो उसे शहर कह सकते हैं।
इसके अलावा इसके इसके बाद के और भी कई कई लोगों ने परिभाषाएं दी कि एक शहर को तब कह सकते हैं जब जनसंख्या लगभग 1500 से 50,000 के बीच हो। दूसरा डिफिनेशन ये भी आया हुआ है कि जहाँ की जनसंख्या का 1500 से 50,000 के बीच होगी तो उसको भी हम शहर कह सकते हैं, शहर या फिर कस्बा भी कह सकते हैं। तो ये भारत का डिफिनेशन रहा कि भारत में कहा जा रहा है कि 1500 से 50,000 के बीच अगर जनसंख्या है तो उस जगह को हम शहर कह सकते हैं। वहीं अगर जापान का बात करें तो जापान में एक शहर क्षेत्र को शहर कहलाने के लिए कम से कम 50,000 लोगों की ज़रूरी है। यानी कि जापान में शहर तभी बोलेंगे कम से कम 50,000 आदमी होना चाहिए और 50,000 से ज़्यादा आदमी होना चाहिए, तब जाके उसको शहर कर सकते हैं। यह डिफिनेशन जापान का रहा। वहीं अगर हम बात करें संयुक्त राज्य अमेरिका की, तो अमेरिका में क्या होता है कि शहर कहलाने के लिए वहाँ की आबादी सिर्फ 2500 के आसपास होना चाहिए। अगर वहाँ पर मात्र 2500 आदमी है ना तो भी जा अमेरिका में शहर कर सकते हैं, ठीक है। तो ये रहा प्रॉपर शहर का डिफिनेशन जो कि हमें मालूम होना चाहिए। इसके अलावा हम समझते हैं कि शहर में विशेषताएं क्या होती है, शहर में क्या-क्या खासियत हमें देखने को मिलती है। तो शहर में ये सारे चीज़ें मिलती है। देखिए, एक शहर में निम्नलिखित संसाधन होते हैं। पहला क्या है, फुटपाथ सड़क होते हैं, फुटपाथ होते हैं, सड़कें होते हैं, स्ट्रीट लाइट होता है, यानी कि सड़कों में लाइट लगे होते हैं, और सुरक्षा लाइट होते हैं, पुल भी बना हुआ होता है। दूसरा देखिए, सार्वजनिक परिवहन सेवाएं होती है, जैसे बस, रेलगाड़ी, जो सरकार जो फ्री में सार्वजनिक होती है, सार्वजनिक मतलब सरकारी होता है, सरकारी सेवाएं आपको सड़क शहरों में मिल जाती है। इसके साथ ही जल, सीवर और वर्षा जल प्रणाली, अगर बारिश का पानी को कैसे संग्रहित किया जाता है, ये सारी तकनीक शहर में मिलते हैं, ठीक है। इसके बाद है पर्यावरण एवं स्वच्छ सेवाएं, पर्यावरण को लेकर और स्वच्छता लेकर अलग अलग सेवाएं शहर में मिलते हैं। पुलिस, अग्निशामक और बचाव जैसी नागरिक सेवाएं आपको शहर में बड़ी आसानी से मिल जाती हैं। बड़े बड़े पार्क भी मिलेंगे, मनोरंजन सेवाएं भी शहर की खासियत होती है। इसके अलावा शैक्षिक और सामुदायिक कार्यक्रम, अलग अलग कार्यक्रम किया जाता है कम्युनिटी में। इसके अलावा ये एयरपोर्ट, एयरपोर्ट एयरपोर्ट भी बड़े छोटे गाँवों में या छोटे छोटे जगहों में नहीं मिलते, एयरपोर्ट शहरों में ही मिलते हैं, ठीक है। तो ये सारी विशेषताएं रही। अब हम लोग देखते हैं शहर के प्रकार। शहरों को भी प्रकार होते हैं। देखिए अब किस तरीके से शहर का प्रकार होते हैं, उस शहर में क्या-क्या चीज़ अवेलेबल है उस अनुसार उस शहर का नामकरण होता है। जैसे प्रशासनिक कस्बा या शहर, नाम से पता चलता है जैसे प्रशासनिक ऑफिसर ऑफिसेस होते हैं, जैसे बड़े-बड़े जहाँ ऑफिस ऑफिसर तो लोग बैठते हैं, उसकी बिल्डिंग अगर शहर में होते हैं तो प्रशासनिक शहर कह सकते हैं। उच्च क्रम के प्रशासनिक मुख्यालयों का समर्थन करने वाले कस्बे प्रशासनिक शहर कहलाते हैं। जैसे कुछ का नाम दिया हुआ चंडीगढ़, नई दिल्ली, ये सारे नाम आप लोग पढ़ लीजिएगा क्योंकि बड़े-बड़े शहरों का नाम है जहाँ पर ऑफिस, सरकारी ऑफिसर के बिल्डिंग आपको मिल जाते हैं। आगे देखिए औद्योगिक शहर, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट शहर है कि जहाँ उद्योग मिलते हैं, जहाँ वैसा शहर जहाँ बड़े-बड़ी फैक्ट्रियाँ, बड़े-बड़े उद्योग मिलते हैं तो औद्योगिक शहर कर सकते हैं। इनमें नाम में मुंबई, सेलम, कोयम्बटूर, मोदीनगर, जमशेदपुर, हुगली, भिलाई वगैरह ये सारे शहर जो शहरों के मामले में काफ़ी अग्रणी है। ठीक है, आगे देखते हैं परिवहन शहर। वैसे शहर जहाँ परिवहन की सुविधा के मामले में नंबर वन है उसे परिवहन शहर कह सकते हैं। और वहाँ से आयात निर्यात होता है, यानी कि दूसरे से देश के साथ सामानों का खरीद बिक्री होता है। उसके अलावा बंदरगाह भी होता है। ठीक है, ये नाम दिया हुआ है कांडला, कोची, कोझीकोड, विशाखापट्टनम आदि, या अंतर्देशीय परिवहन के केंद्र जैसे आगरा, धूलिया, मुगलसराय, इटारसी, कटनी, ये सारे शहर में परिवहन शहरों के अंतर्गत आते हैं। उसके बाद आ गया खनन शहर। ये खनन शहर जब आता है तो हमारा धनबाद, हमारा झरिया का नाम जरूर आएगा, यानी कि ये कोयला खदान यहाँ से खोद खोद के अंदर से, ज़मीन के अंदर से निकाला जाता है। ये शहर रानीगंज हो गया, झरिया हो गया, डिगबोई, अंकलेश्वर, सिंगरौली आदि है। यहाँ से खनिज संपदाएं जमीन से अंदर से खोद के निकाले जाते हैं। उसके बाद आता है शैक्षिक शहर। जो शिक्षा के मामले में जो शहर काफ़ी प्रसिद्ध रहता है वो तो शैक्षिक शहर के अंतर्गत आ जाएगा। ये शहरों में जैसे रुड़की हो गया, वाराणसी हो गया, अलीगढ़, पिलानी, बंगलुरु व प्रयागराज, ये सब नाम आपका प्रसिद्ध है शैक्षिक शहर में। तो आज के वीडियो हम लोग यहीं पर ख़त्म करते हैं। उम्मीद है आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा। कोई सुझाव अगर आप लोग को वीडियो को लेकर है या फिर आप किसी टॉपिक पर आप लोग वीडियो चाहते हैं तो आप लोग मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। मिलते हैं हम लोग नए वीडियो में।